बिहार बोर्ड क्लास सिक्स अध्याय दस ज्योग्राफी बिहार दर्शन दो। कक्षा के बच्चों में यह जानकर खुशी का ठिकाना न रहा कि अगले रविवार को वे सब सासाराम स्थित शेरशाह का मकबरा, पटना का गोलघर, पटना संग्रहालय तथा पटना सिटी स्थित तख्त हरमंदिर साहब घूमने जाएँगे। शिक्षक ने बताया कि कल प्रधानाध्यापक इस संबंध में बात करेंगे। अगले दिन प्रार्थना के बाद प्रधानाध्यापक छह बजे बच्चों को अपने कक्ष में बुलाकर महत्वपूर्ण निर्देश दिए। उन्होंने बताया कि सासाराम राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या दो के किनारे रोहतास जिला का मुख्यालय और यहाँ से दिल्ली हावड़ा को जोड़ने वाली ग्रैंड ग्रैंड कॉर्ड रेलवे भी गुजरती है। राकेश अपनी उत्सुकता न रोक सका और पूछ बैठा, सर हम लोग वहाँ क्या रेलगाड़ी से जाएँगे? सितंबर और मई महीने में शैक्षिक परिभ्रमण पर जाने से पहले महत्वपूर्ण सामानों की सूची बनाएँ। प्रधानाध्यापक मुस्कुराते हुए बोला, नहीं, हम लोग एक बस का किराए पर ले रखी है और बस बस से हम लोग सासाराम में मकबरा देखेंगे तथा वहाँ से वहीं से पटना पहुँचेंगे। प्रधानाध्यापक ने सभी बच्चों को उस दिन स्कूल ड्रेस पहनकर तथा एक डायरी कलम के साथ आने का सुझाव दिया। उन्होंने बच्चों को तीन समूह में बांट दिए और निर्देश दिए कि प्रत्येक समूह के बच्चे देखे गए स्कूलों में संबंध में प्राप्त जानकारी और सूचनाएँ नोट करेंगे। परिभ्रमण से लौटने के बाद बड़े समूहों में इसकी चर्चा की जाएगी। निर्धारित समय पर सभी बच्चों ने पहले से ही दर्शनीय स्थलों को देखा। अफगान शासक कहने का क्या अर्थ है, शिक्षक से पता कीजिए। शनिवार के दिन विद्यालय की बाल सभा में प्रधानाचार्य के निर्देशानुसार सभी सभी समूह क के बच्चों के बड़े समूहों को बताया कि रोहतास जिला मुख्यालय सासाराम में अफगान शासक शेरशाह का मकबरा स्थित है। फरीद खान ने युवा काल में ही अपने संरक्षण की रक्षा करते हुए एक शेर को तलवार से एक ही वार में दो टुकड़े कर दिए थे। तभी से उसे शेरशाह पुकारा जाता जाने लगा। शेरशाह ने हुमायूं को हटाकर भारत की गद्दी पर कब्जा कर लिया। यह मकबरा शेरशाह अपने जीवन काल में ही बनवाना प्रारंभ कर दिया था। यह मकबरा अष्टकोणीय है जो लाल पत्थर से बना हुआ है। मकबरे की छत गोल गुंबद के रूप में है। यह मकबरा एक तालाब के नीचे के बीचों बीच और वहाँ तक जाने के लिए बीचों बीच एक पुलिस पुलिया मुख्य द्वार से मकबरा तक बनी है। यह मकबरा भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के संरक्षण में है और इसे कर्मचारी इसकी देखरेख करते हैं। यह कहकर समूह क ने अपनी बात समाप्त की। गोल घर का पटना का ये चित्र है। सभी बच्चों ने तालियाँ बजाकर स्वागत किया। अब समूह ख की बारी है। समूह ख की ओर से सीता कहना शुरू किया, हम लोग दोपहर के समय पटना पहुँचे। सबने वहाँ गोलघर देखना देखने लगे। यह जगह पटना के गांधी मैदान में पश्चिम में स्थित है। गोलघर की गोल दीवारों पर एक सूचना पट्टी लगी है जिसमें गोलघर के संबंध में जानकारियाँ दी गई है। उनमें लिखा है कि इसका निर्माण कैप्टन जॉन गोल्डस्टीन ने सत्रह सौ छियासी ईस्वी में अनाज के सुरक्षित भंडार के लिए उद्देश्य से करवाया था, ताकि दुर्लभ या अकाल के समय इस अनाज के समय अनाज के मदद करने लोगों की जान बचाई जा सके। इसकी दीवारों पर बारह फीट मोटी और छियानवे फीट ऊँची है। इसके शीर्ष पर चढ़ने के लिए दोनों ओर से सीढ़ियाँ बनी हुई है। हम सब सीढ़ियाँ चढ़कर गोलघर के ऊपर पहुँचे। वहाँ से पूरा पटना शहर दिखाई देता है। उत्तर दिशा में गंगा नदी बिल्कुल पास से बहती है। दूर पूरब में महात्मा पटना संग्रहालय पटना का ये चित्र है। पास में गांधी सेतु दिखाई पड़ता है, जिसका विस्तार दूर तक दिखाई देता है। गांधी मैदान का विहंगम खुला क्षेत्र एक किनारे पर स्थित श्री कृष्ण मेमोरियल हॉल तथा चारों ओर ऊँची इमारतें बहुत ही आकर्षक लगती है। इतना कहकर रीता चुप हो गई। श्री कृष्ण मेमोरियल हॉल की उपयोगिता का पता कीजिए। उस समूह ने रवि ने बताया बात आगे बढ़ाई। गोलघर के निकट ही पटना संग्रहालय में स्थित यहाँ स्कूली बच्चों को रियायती दर पर प्रवेश टिकट मिलता है। टिकट लेने के बाद हम अंदर गए। चारों ओर बड़ा सा बगीचा और बीच में संग्रहालय का भवन है। हमारे गाइड ने बताया कि यह भवन राजस्थानी शैली में बना है। संग्रहालय के बीचों बगीचे में सामने ही तोप रखे हैं। ये तोप अंग्रेजी शासक की है। चारों ओर कई बड़ी बड़ी दुर्लभ मूर्तियाँ भी देखने को मिलती है। मुख्य भवन में घुसते ही एक विशाल पेड़ रखा हुआ है, जो लगभग पाँच हज़ार वर्ष पुरानी है और इसकी लकड़ियाँ अब पत्थरनुमा हो गई है। यह पत्थरनुमा वृक्ष जीवाश्म का उदाहरण है। संग्रहालय में भगवान बुद्ध और जैन तथा मौर्य काल के महत्वपूर्ण सिक्कों और बर्तनों को देखा। सभी वस्तुओं के पास पास नाम सहित उनकी आयु उपयोगिता लिखी हुई थी। संग्रहालय में रखी वस्तुओं को छूने से क्यों मना किया जाता है, चर्चा कीजिए, जिसे पढ़कर उसके बारे में समझा जा सकता है। वहाँ एक राजेंद्र कक्ष बना हुआ है। यहाँ राष्ट्रपति के रूप में राजेंद्र प्रसाद मिले उपहारों एवं स्थितियों को स्मृति के रूप में रखा गया। हाँ, संग्रहालय में रखी किसी वस्तु को कभी छूना नहीं चाहिए। वहाँ हर जगह ऐसी सूचनाएँ लिखी लिखी थी। हर कमरे में दीवार पर कैमरे लगे हुए थे। अगर कोई छुएगा तो कैमरा उसकी फ़ोटो आ जाएगी। वहाँ पत्थर की एक सुंदर सी मूर्ति थी जिस पर यक्षिणी लिखा हुआ। वह मूर्ति दीदारगंज में मिली थी। वह मूर्ति बहुत ही चमक रही थी। उसके गले में एक हार भी था। हम सबने घूम घूम कर पूरा संग्रहालय देखा। संग्रहालय देखने से इतिहास की कक्ष इतिहास की समझ बनती है, रवि ने कहा। सबने ताली बजाकर स्वागत किया। दीदारगंज कहाँ है, वहाँ तक के मार्ग को पता कीजिए। शिक्षक ने अब सुंदरलाल को बोलने का इशारा किया। तक तख्त हरमंदिर साहब पटना सिटी। सुंदरलाल ने कहा हम दोनों पटना सिटी के गुरु गुरु गोविंद सिंह जी का जन्म स्थान भी देखें। इसे तख्त श्री हरमंदिर गुरुद्वारा कहते हैं। सफ़ेद संगमरमर से बना यह गुरुद्वारा भव्य है। यह सिखों का प्रसिद्ध स्थल है। गुरु गोविंद सिंह ने जन्म दिवस पर यहाँ भव्य मेला लगता है, जहाँ देश विदेश के सिख भाग लेने आते हैं। इस पवित्र स्थल पर हम लोग अपने सिर पर रुमाल रखकर गए। अंदर गुरु ग्रंथ साहब रखा हुआ था और गुरुवाणी पढ़ी जा रही थी। बाहर निकलने पर प्रसाद मिला। यहाँ लंगर भी चलता है, जहाँ लोगों को निःशुल्क भोजन कराया जाता है। शाम हो गई, हम लोग बस में बैठकर घर लौट गए। सभी बच्चों ने तालियाँ बजाकर इनको इन सबको महत्वपूर्ण जानकारी देने के लिए धन्यवाद दिया और आपस में इन्हीं स्थलों के बारे में चर्चा करने लगे।